Hello what's up guys, ETF Guruji channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है Etf ki dukan वर्जन टू की वीडियो में। तो गाइस यहाँ पर टाइम देख सकते हो, टाइम ऑलमोस्ट यहाँ पर थोड़ा लेट हो चुका है, 150 का ऑलमोस्ट। तो चलिए गाइस यहाँ पर अपना Zerodha एप्लीकेशन हम ओपन कर लेते हैं गाइस। तो मैंने Zerodha एप्लीकेशन को जैसे ही ओपन करा, देख सकते हो गाइस Nifty 50 ऑलमोस्ट हमें 2.76% प्लस में देखने को मिल रही है। हाँ गाइस काफ़ी गैप अप ओपनिंग हुई थी क्योंकि इलेक्शन के जो आपको पता ही इलेक्शन की वजह से। एंड गाइस यहाँ पर Bank nifty 3.62% प्लस में देखने को मिल रही है। एंड गाइस गोल्ड यहाँ पर 0.86% माइनस में देखने को मिल रहा है। एंड गाइस सिल्वर की बात की जाए तो सिल्वर यहाँ पर 2.96 ऑलमोस्ट 3% माइनस में देखने को मिल रहा है। एंड गाइस I T यहाँ पर 0.37% प्लस में देखने को मिल रही है, लेकिन गाइस ओवरऑल प्राइस देखा जाए तो कमी है। बाकी यहाँ पर ओवरऑल ETFs को देखा जाए तो काफ़ी सारे ETFs यहाँ पर प्लस में देखने को मिल रहे हैं गोल्ड और सिल्वर को छोड़ के गाइस। तो यहाँ पर इस तरीके से कंडीशंस देखने को मिल रही है। तो चलिए गाइस यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करते हैं गाइस। तो जैसे ही मैंने ETF Dukan वर्जन टू की होल्डिंग्स को ओपन किया तो आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पर देख सकते हो 4.4% का ऑलमोस्ट प्रॉफिट दे रहा है आईसीआईसीआई बैंक। तो चलिए गाइस यहाँ पर प्रॉफिट बुक करते हैं। तो सिंपल से हमने गाइस क्लिक किया एंड क्लिक करने के बाद गए गाइस यहाँ पर एग्जिट बटन पे। एग्जिट बटन पर जाने के बाद हमने यहाँ पर लिमिट प्राइस सेट करी 4.4% के लिए। लिमिट प्राइस सेट करने के बाद सिंपल से गाइस मैंने यहाँ पर लिमिट प्राइस डाल दी एंड सिंपल से स्वाइप टू सेल कर दिया गाइस। एंड हमारा ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो चुका है। चलते हैं ऑर्डर्स वाले सेक्शन में गाइस एंड यहाँ पर थोड़ी देर वेट करते हैं गाइस। थोड़ी देर वेट करने के बाद गाइस देख सकते हो हमारा यहाँ पर ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। आईसीआईसीआई बैंक में हमने सिंपल से 4.4% का प्रॉफिट बुक कर लिया। एंड गाइस थोड़ी देर बाद हमने जैसे ही दोबारा से ओपन करी अपनी ईटीएफ होल्डिंग्स को तो देख सकते हो पीवीटी बेना ईटीएफ हमें ऑलमोस्ट यहाँ पर फोर पॉइंट वन परसेंटेज का फोर परसेंटेज का प्रॉफिट दे रहा है गाइस। तो चलेगा यहाँ पर पीवीटी बेना ईटीएफ में प्रॉफिट बुक करते हैं। तो हमने किया क्लिक, गए एग्जिट बटन पे एंड गाइस हमने लिमिट प्राइस सेट करी यहाँ पर ऑलमोस्ट 4.1% के लिए। हाँ गाइस थोड़ी लिमिट प्राइस हमने यहाँ पर इंक्रीज कर दी एंड इंक्रीज करने के बाद तो इसको हमने कर दिया swipe to sell and swipe to sell करने के बाद चलते हैं ऑर्डर्स वाले सेक्शन में। ऑर्डर हमारा प्लेस हो चुका है गाइस एंड थोड़ी देर वेट करते हैं। थोड़ी देर वेट करने के बाद देख सकते हो पीवीटी बेना ईटीएफ में 4.1% का प्रॉफिट हमने बुक कर लिया। एंड गाइस फिर से गाइस हमने थोड़ी देर बाद फिर से ओपन करा तो पीवीटी बैंक एड ईटीएफ हमें यहाँ पे ऑलमोस्ट 4% का प्रॉफिट दे रहा, 3.93% का। तो चलिए गाइस यहाँ पर पीवीटी बैंक एड ईटीएफ में हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक करते हैं। तो सिंपल से हमने किया क्लिक एंड गए एग्जिट बटन पे। एग्जिट बटन पे जाने के बाद लिमिट प्राइस सेट करी यहाँ पर ऑलमोस्ट 4% के लिए एंड सिंपल से यहाँ पर 4% के लिए मैं लिमिट प्राइस डाल देता हूँ। एंड यहाँ पर इसके बाद हमने कर दिया स्वाइप टू सेल। गाइस हमारा ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो चुका है एंड चलते हैं ऑर्डर्स वाले सेक्शन में। गाइस ऑर्डर्स वाले सेक्शन में जाने के बाद कॉल आ गई, मैं कट कर देता हूँ गाइस एंड रिप्रेस करते हैं, थोड़ी देर वेट करते हैं एंड उसका देख सकते हो गाइस पीवीटी बैंक का ईटीएफ में हमने प्रॉफिट बुक कर लिया 4% का। तो इस तरीके से गाइस हमने तीन ईटीएफ में प्रॉफिट बुक कर लिया। बाकी ईटीएफ होल्डिंग्स में आपको बता देता हूँ तो फिना ईटीएफ हमें यहाँ पर four one point four zero percentage का प्रॉफिट दे रहा है गाइस। एंड यहाँ पर रिलायंस जो है हमें zero point six seven percentage का प्रॉफिट दे रहा है गाइस। एंड यहाँ पर F M C G I E T F zero point four two percent plus में देखने को मिल रहा है।
And guys H D F C bank यहाँ पर zero point two two percent plus में देखने को मिल रहा है। उसके नीचे मस्ट ऑफ फिफ्टी यहाँ पर जो है almost zero point zero five percent plus में देखने को मिल रहा है। And guys I T C zero point zero one percent plus में देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से देखने को मिल रही है चीज़ें। एंड गाइस यहाँ पर डी पी एन एल में चेक करोगे तो ऑलमोस्ट सात सौ साठ रुपये प्लस में दिखा रहा है। ये गाइस सुबह हमने प्रॉफिट बुक कर लिया, नहीं तो ये हमारा ग्यारह सौ बारह सौ रुपये के लगभग प्लस में दिखा रहा था। एंड एक टाइम पे तो पंद्रह सौ तक भी गया था गाइस। तो इस तरीके से गाइस हैं। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो गाइस। तीन तीन प्रॉफिट बुक कर लिया हमने। चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो कर लो एंड Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, वहाँ पर हम बातचीत करते रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। तो चलिए गाइस बाइंग के लिए देख लेते हैं कौन कौन से ईटीएफ हमारे लिस्ट में आ रहे हैं। तो सिंपल से मैं यहाँ पे आ चुका हूँ सीट्स एप्लीकेशन में एंड यहाँ पर Etf ki dukan वर्जन टू की Exel sheet को हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे आ चुके हैं इक्विटी ईटीएफ शॉप में। तो सबसे पहले नंबर पर H D F C Nifty I T E T F twenty D M S से one point eight eight percent minus में देखने को मिल रहा है। सेकंड नंबर पर टेक ईटीएफ है जो कि गाइस ट्वेंटी डी एम एस से one point eight seven percent minus में देखने को मिल रहा है। थर्ड नंबर पर गाइस I T E T F देखने को मिल रहा है जो कि गाइस यहाँ पर ट्वेंटी डी एम एस से one point eight four percent minus में देखने को मिल रहा है। तो चले गाइस अपनी ईटीएफ होल्डिंग्स में इनको मैच करते हैं, देख लेते हैं कौन सी ईटीएफ में बाइंग बन रही है या फिर नहीं। तो गाइस हम आ चुके हैं अपने Zerodha होल्डिंग्स में, ईटीएफ होल्डिंग्स में। सिंपल से सबसे पहले H D F C Nifty I T को सर्च किया तो देख सकते हो गाइस हमारे पास ऑलरेडी है एंड इसको एक बार हमने ऑलरेडी एवरेज भी कर लिया है। तो चले गए जहाँ पे सेकंड था टेक ईटीएफ, तो टेक ईटीएफ गाइस सर्च कर लेते हैं। तो देख सकते हो टेक ईटीएफ भी हमारे पास ऑलरेडी है। तो गाइस यहाँ पे सेकंड थर्ड नंबर पे था I T ETF. तो गाइस मैंने यहाँ पर I T E T F को सर्च किया तो I T E T F भी देख सकते हो गाइस, I T E T F भी हमारे पास यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंड इसको भी हम एक बार एवरेज कर चुके हैं गाइस। तो यहाँ पे भी नहीं बाइंग बन रही है ना ही एवरेजिंग बन रही है। अब चलते हैं गाइस ज्वेलरी शॉप में। ज्वेलरी शॉप में जाने के बाद सबसे पहले नंबर पर हमें सेटअप गोल्ड देखने को मिल रहा है जो ट्वेंटी डी एम एस से one point zero five percent minus में देखने को मिल रहा है। थर्ड नंबर पर सेकंड नंबर पर गोल्ड बीज देखने को मिल रहा है जो कि ट्वेंटी डी एम एस से zero point eight eight percent minus में देखने को मिल रहा है। थर्ड नंबर पर गोल्ड I E T F देखने को मिल रहा है जो कि गाइस ट्वेंटी डी एम एस से zero point seven seven percent minus में देखने को मिल रहा है। तो चलिए गाइस अब इनको अपनी ईटीएफ होल्डिंग्स में चेक कर लेते हैं। तो चलते हैं Zerodha में एंड सिंपल से गाइस यहाँ पे मैं सबसे पहले सर्च करता हूँ सेटअप गोल्ड को, तो उसका नाम चेंज हो गया एस बी आई गेट्स। तो मैंने यहाँ पर डाला तो देख सकते हो गाइस हमारे पास ऑलरेडी है S B I Gates. And guys second number पर था गोल्ड आई ई टी एफ, तो गोल्ड आई ई टी एफ को मैंने सर्च किया तो गोल्ड आई ई टी एफ भी हमारे पास है। एंड थर्ड नंबर पर था गाइस यहाँ पे गोल्ड बीज, तो मैं गोल्ड बीज को सर्च करता हूँ तो गाइस गोल्ड बीज भी हमारे पास है। तो तीनों के तीनों ईटीएफ हमारे पास हैं गाइस ऑलरेडी एंड ये एवरेजिंग के लायक भी नहीं है क्योंकि फाइव परसेंट से डाउन एक भी नहीं है। यहाँ पे टॉप टेन स्टॉक शॉप में चलते हैं तो T C S twenty D M S से four point one four percent minus में, Infosys two point two nine percent minus में ट्वेंटी डी एम एस से। एंड गाइस थर्ड नंबर पर I T C twenty D M S से zero point seven seven percent minus में देखने को मिल रही है। चलेगा जब अपनी ईटीएफ होल्डिंग्स में इन स्टॉक्स को भी देख लेते हैं एक बार कौन कौन से हैं हमारे पास, कौन से नहीं है। सबसे पहले टीसीएस को सर्च किया तो टीसीएस हमारे पास है, इन्फोसिस को सर्च किया इन्फोसिस हमारे पास है, आईटीसी को सर्च किया आईटीसी भी हमारे पास है, ऑलरेडी प्लस में है। तो गाइस तीनों ईटीएफ तीनों स्टॉक हमारे पास हैं, तो किसी भी शॉप में बाइंग नहीं बन रही है। हमने आज बाइंग यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करी पीबीटी बैंक एड में, पीबीटी बैना ईटीएफ में एंड आईसीआईसीआई बैंक में। तो गाइस हमने यहाँ पे इनमें प्रॉफिट बुकिंग करी। तो वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो गाइस। काफ़ी लोग सब्सक्राइब नहीं करके रखे हैं, ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा। तो एंड कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करो। मैंने स्ट्रेटजी वीडियो और Exel sheet की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगी, जाकर के चेकआउट कर सकते हो। Telegram channel को ज्वाइन कर लो। Thank you guys, मिलते हैं अगली वीडियो में।